नमस्कार, मैं हूं शुभई और आप देख रहे हैं News4Nation. Darbhanga parcel blast को लेकर सूबे के तमाम रेलवे स्टेशन को अलर्ट पर रखा गया है और वो भी 15 अगस्त तक। सभी जीआरपी जवानों को सूचना दे दी गई है, पूरी निगरानी रखी जाएगी। कड़ी निगरानी और मुस्तैदी के साथ उन्हें अपनी ड्यूटी पूरी करनी है। क्या कुछ जानकारी है हमारे पास, आपको विस्तार से देते हैं। दरभंगा पार्सल ब्लास्ट के बाद 15 अगस्त पर सुरक्षा को लेकर सूबे के रेलवे स्टेशनों पर अलर्ट जारी कर दिया गया है। रेल एसपी विकास वर्मन की ओर से पटना जंक्शन, दानापुर, पाटलिपुत्र, पटना साहिब समेत अन्य स्टेशनों पर जीआरपी के 24 घंटे चौकन्ना रहने के निर्देश दिए गए हैं। साथ ही आने जाने वाली ट्रेनों, प्लेटफॉर्म, पार्सल घर, circulating area, ticket counter, waiting hall सहित अन्य संवेदनशील जगहों की जांच व यात्रियों की तलाश लेने का भी कड़ा निर्देश दिया गया है। इस कड़ी में जीआरपी ने डॉग स्क्वाड दस्ते के साथ पटना जंक्शन पर सघन चेकिंग अभियान चलाया। जांच के दौरान रेलवे स्टेशन पर अनाधिकृत रूप से घूम रहे चार युवकों को जीआरपी ने पकड़ा भी। बाद में चारों को न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया। 15 अगस्त तक यह जांच अभियान नियमित रूप से सभी स्टेशनों पर चलाई जाएगी। जीआरपी प्रभारी रंजीत कुमार ने बताया कि सतर्कता के लिहाज से रेलवे स्टेशन की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। आने जाने वाली सभी ट्रेनों की नियमित रूप से जांच की जा रही है। इस कड़ी में यात्रियों की तलाशी व उनके लगेज की भी तलाशी की जा रही है। रेलवे ट्रैक की भी जांच की सुरक्षा देखनी है। संदिग्ध यात्रियों पर विशेष नजर रखनी है। यदि कोई बिना टिकट या अनाधिकृत रूप से घूमते पाया गया तो उसके खिलाफ केस दर्ज कर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। तो 17 जून वो तारीख थी जब दरभंगा पार्सल ब्लास्ट को अंजाम दिया गया था। हालांकि इस अपने मंसूबे में आतंकी पूरी तरीके से सफल तो नहीं हो पाए, फिलहाल उन्हें हिरासत में लिया गया। कल उनकी कोर्ट में भी पेशी हुई है और यही वजह है कि अब स्टेशनों को High Alert पर रखा गया है और वो भी 15 अगस्त तक। खासकर राजधानी पटना के स्टेशनों की बात करें, चाहे दानापुर की बात करें, पटना साहिब की बात करें, इन तमाम स्टेशनों पर High Alert रखा गया है। और इतना ही नहीं, तमाम जो जवान हैं जीआरपी के, उनकी तरफ से कड़ी निगरानी रखी जाएगी और पूरी मुस्तैदी के साथ हर एक यात्री पर उनके लगेज की जांच पूरी तरह से करने का निर्देश कड़े रूप से दिया गया है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहे News4Nation के साथ। नमस्कार।